Hello students, welcome to definite success Pathshala. ये पाठशाला हमेशा आपके लिए कुछ न कुछ इंटरेस्टिंग लेकर आती ही आती है। कोई भी सब्जेक्ट हो, टीचर्स बहुत ही एक्सप्लेनेशन इतना बेहतरीन रहता है ताकि आपको सारी चीज़ें बहुत ही अच्छे से समझ में आए। तो मैं यानी कि रूपाली वर्मा मैम आपके लिए लेकर आती है हिंदी से संबंधित सारी समस्याओं का हल, चाहे काव्य हो, गद्य हो, व्याकरण हो, लेखन हो, सभी कुछ हम आपको बहुत ही आसान तरीके से समझाते हैं। तो जैसे कि अभी तक जो है हम काफ़ी कुछ पढ़ चुके हैं, जिसमें हमने Course A का अपना क्षितिज बुक, कृतिका बुक दोनों ख़त्म कर ली। अब हम आ गए व्याकरण पे। व्याकरण के भी सभी टॉपिक्स हमारे मेन जो चार हैं वो ख़त्म हो चुके हैं। अब हम लास्ट टॉपिक के एक्सरसाइज को कर रहे हैं। ये लास्ट टॉपिक का हमारा एक्सरसाइज यानी कि टॉपिक था Alankar. हमने इससे पहले जो वीडियो देखा उसमें हमने Alankar की जितनी भी भेद होते हैं उन सभी को कंप्लीट किया। आप सभी को पता है कि Alankar बहुत ही कम पूछे जा रहे हैं इसमें, जिसमें आपका उत्प्रेक्षा, अतिशयोक्ति, मानवीयकरण और रूपक Alankar है और साथ ही श्लेष Alankar है। बस इतने Alankar आपके क्लास 10th में पूछे जा रहे हैं, लेकिन हमने आपको सारे ही Alankar समझाए, वो इसलिए क्योंकि बाकी बचे हुए जो Alankar हैं जिसमें आपका अनुप्रास, यमक और रूपक उपमा Alankar है, ये सारे Alankar आप क्लास 9th में पढ़ चुके हैं। तो ये 100% श्योर है कि वो क्लास 10th में आपसे पूछे जाएंगे। इसीलिए मैंने आपको सारे Alankar पढ़ाए ताकि आप अच्छे से सारी चीज़ों को समझ सकें। अब आपने सारी चीज़ें आपको समझा दी, सारे Alankar समझा दिए, अब बारी है प्रैक्टिस की। अब एक क्वेश्चन यहाँ पर बहुत ही अच्छे से खड़ा होता है कि मैम प्रैक्टिस करानी है तो एमसीक्यूज में कराइए, ठीक है, एमसीक्यूज भी कराऊंगी क्योंकि एमसीक्यूज में हमारे सामने ऑप्शंस रहते हैं, इसलिए हमें उसमें से एक सिलेक्ट करना पड़ता है, वो हमारे लिए थोड़ा सा इजी हो जाता है। लेकिन जब हमारे पास कोई ऑप्शन ही नहीं हो तब अगर हमें काम करना हो तब हम कैसे करेंगे? ये कंडीशन आपकी, वैसे तो मैं बोलूँ कि अभी एग्ज़ाम में नहीं आएगी, लेकिन ये एक थोड़ा सा टफेस्ट चीज़ होती है। तो हम कह रहे हैं कि पहले हम थोड़ा मुश्किल चीज़ को निपटा लें ताकि आगे आसान वाली चीज़ें हमारे लिए और आसान हो जाएंगी। तो बेसिक जो मेथड है वो समझना ज़रूरी है। बाकी और इनोवेशन वे तो और भी बहुत आते रहते हैं भाई। एमसीक्यूज वे भी तो रिसेंटली अभी पूछे जाने लगा 3-4 सालों से, लेकिन उससे पहले तो हम इसी तरीके से करते थे। तो वो पंक्तियां हम देखेंगे और हम इनके हल करेंगे। हाँ, रही बात एमसीक्यू की, तो एमसीक्यूज तो ज़रूर लाऊंगी क्योंकि मेन क्वेश्चंस तो उसी से आने हैं आपके सारे व्याकरण के। तो हम तो ये नहीं कहेंगे कि हम एमसीक्यू नहीं कराएंगे, हम आपको एमसीक्यू कराएंगे और 100% कराएंगे, ये हमारी गारंटी है। और आप यकीन मानिए कि व्याकरण में आप पूरा पूरा सही सही हल करके आएंगे, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं Alankar को हम सबसे पहले अभ्यास कार्य में बहुत ध्यान से इनको हम करेंगे। देखिए क्या है, निम्नलिखित काव्य पंक्तियों में निहित अलंकारों के नाम लिखिए। अब हमारे पास जो है कुछ पंक्तियां आएंगी और उन पंक्तियों के आधार पर हमें खोजना है कि इसमें कौन सा Alankar है।
ठीक है, तो सारी चीजों को बेसिक वे से हम क्लियर करेंगे जितना हमने वहां समझा है उसके साथ में। ठीक है, अब यहाँ पर पंक्ति दी गई है आए महंत बसंत। अब क्या बसंत को क्या बताया गया है? महंत बताया गया है। क्या बताया गया है? महंत बताया गया है। तो अब यहाँ पर बसंत ऋतु की तुलना महंत से करी जा रही है। तो अब आप इसमें से कोई मुझे ये पहले बताओ कि इसमें उपमेय क्या है और उपमान क्या है, क्योंकि जब हम उपमेय और उपमान निकाल लेंगे, क्योंकि उपमेय और उपमान हमने कितने में पढ़ा था, हमने उपमा Alankar में पढ़ा था, रूपक Alankar में पढ़ा था और हमने पढ़ा था नेक्स्ट उत्प्रेक्षा Alankar में। तीनों में ही ये उपमेय और उपमान का इस्तेमाल हुआ था, लेकिन अलग-अलग तरीके से। ठीक है ना। अब वही अलग में से एक तरीका यहाँ पर आप आपके सामने प्रस्तुत है। अब यहाँ पर क्या दिया गया है? उपमेय। उपमेय यानी कि किसकी किसकी जिसकी तुलना करी जा रही है वो उपमेय है। तो यहाँ किसकी तुलना करी जा रही है? बसंत की। तो बसंत कौन है? वो है उपमेय। और किससे करी जा रही है? वो करी जा रही है महंत से। तो यानी कि ये हो गए उपमान। तो हमने दो चीजें तो खोज ली, हमने दो चीजें खोज के निकाल ली। अब इसके अलावा और एक चीज थी, वो क्या था? साधारण धर्म और वाचक शब्द। क्या इसमें है वो दोनों? नहीं है। तो उपमा वाली जो कंडीशन है वो हमारी हट गई, उपमा वाली कंडीशन हट गई। फिर उसके बाद उपमेय और उपमान किसमें था? वो था आपका रूपक Alankar में, ठीक है। और फिर नेक्स्ट था हमारा कौन सा Alankar? वो था उत्प्रेक्षा Alankar में। कौन से में था वो? था उत्प्रेक्षा Alankar में। अब उत्प्रेक्षा Alankar में एक पहचान बताई गई थी जहां उपमेय उपमान के साथ आपको सपोज करने के लिए बोला जाएगा, तो उसमें आपको क्या होगा, ज्यों त्यों जनहु मनहु जैसे जो हैं वो शब्द लगने थे, ये शब्द लगने थे। क्या ये शब्द यहाँ पर हैं? नहीं है। तो यहाँ पर सीधे सीधे हमारा क्या हो गया, महंत बसंत में उपमेय उपमान में इतनी समानता बताई गई कि ये दोनों आपस में चिपक गए, इन दोनों के बीच की सारी चीजें खत्म हो गई, इन दोनों में एकता हो गई। ठीक है, समानता इतनी हुई कि एकता हो गई, इसलिए यहाँ पर क्या हो गया, रूपक Alankar. कौन सा Alankar होगा यहाँ पर? रूपक Alankar, क्योंकि महंत और बसंत के बीच की वो सारी संभावनाओं को हटा दिया गया है। तो ये देखिए रूपक Alankar है, समझ में आया? जब आपके पास पंक्ति आएगी, अभी तो आप जब पंक्ति आएगी तो आपके पास ऑप्शंस भी रहेंगे, फिर उन ऑप्शंस में से आप सही ढूंढोगे कैसे, ठीक है ना। तो सही ढूंढने, मान लो आपको सारे ऑप्शंस दे दिए, रूपक दे दिया, उपमा दे दिया, उत्प्रेक्षा दे दिया और आपको क्या कहते हैं श्लेष भी दे दिया। अब उस कंडीशन में आप क्या करोगे? उस कंडीशन में तो आपको पहले देखना पड़ेगा ना कि है क्या। हम इसी तरीके से हम सारे करेंगे।
चलिए नेक्स्ट आए, सेवक सचिव सुमंत बुलाए। अब यहाँ पर क्या है, आप यहाँ पर देख रहे हैं सा वर्ण की आवनति हो रही है। सा, सेवक का सा, सचिव का सा और सुमंत का सा। तो यहाँ पर सा वर्ण जो है वो कई बार आया। इसको पढ़ने से कितना सुंदर लग रहा है, लग रहा है कि नहीं लग रहा है? तो इसलिए यहाँ पर सबसे पहले, क्योंकि जब हम उसको पढ़ रहे हैं, पढ़ने में ही शब्दों में सुंदरता है, हम उसके अर्थ में तो घुस ही नहीं रहे, हम अर्थ में जा ही नहीं रहे। हम कहाँ जा रहे हैं, हम जो सामने लिखा है हम उसमें पढ़ रहे हैं। जब हम उसको पढ़ रहे हैं तो हमारे सामने क्या आ रहा है, अरे तो बड़ा सुंदर लग रहा है। तो सीधे सीधे ये क्या हो गया हमारा शब्दालंकार। अब शब्दालंकार में जहां पर वर्ण की आवनति होती है वो कौन सा अलंकार होता है? वो होता है अनुप्रास अलंकार। कौन सा अलंकार है? अनुप्रास। अब देखिए इसकी जगह यहाँ पर ये भी दे सकते हैं कि सेवक सचिव सुमंत बुलाए में शब्दालंकार है कि अर्थालंकार है, ये भी पूछा जा सकता है। तो आपको ये पता होना चाहिए कि अनुप्रास अलंकार शब्दालंकार का भेद है, है ना। तो ये आपको ऑप्शन ध्यान रखने होंगे। नेक्स्ट आते हैं, मेघ आए बड़े बनठन के संवर के। अब यहाँ पर क्या है देखिए, मेघ अर्थात बादल। कौन है? मेघ अर्थात बादल। और बादल क्या होते हैं? मेघ का मतलब हो गया सबसे पहले तो आप समझो बादल। और बादल हमारे क्या होते हैं? ये निर्जीव हैं। क्या है? निर्जीव हैं, अर्थात ये हो गए जड़। अब इनको क्या बताया जा रहा है? ये बहुत बन ठन के संवर के आए। अब बन ठन के संवर कर आने का काम किसका होता है? ये करते हैं मनुष्य। हम ही लोग तो बनते संवरते हैं, तो कोई और तो नहीं बनता, मनुष्यों के अलावा कोई और प्राणी बनता संवरता है? नहीं संवरता। तो बन ठन के संवर के कौन आते हैं? वो आते हैं मनुष्य। तो मनुष्य क्या होते हैं? वो होते हैं चेतन, अर्थात जीवित, उनके अंदर चेतना होती है, जीवित होते हैं। और जिन किसी पंक्तियों में निर्जीव अर्थात जड़ में चेतना की संभावना दिखाई जाए, वहां पर होता है मानवीयकरण अलंकार। अब इसको इजी वे में आपको समझाती हूँ। क्या जहां पर आपको दिखे कि प्रकृति की कोई भी ऐसी चीज जिसमें मानवों का लक्षण प्रतीत किया जा रहा है, वहां पर होता है आपका मानवीयकरण अलंकार। ठीक, चलिए नेक्स्ट आते हैं, पीतर पात सरिस मन जो डोला। अब यहाँ पर क्या होगा? सबसे पहले तो अभी आपको जैसी तुरंत हो तो आधे तो बच्चे तो ये कह देंगे मैम इसमें अनुप्रास अलंकार है। ठीक है, ठीक है, पीतर पात में आप देख रहे हो ना, पीतर पात, तो इन दोनों को डोल के तो आपने तुरंत कह दिया कि ये अनुप्रास अलंकार है। आप सही हैं, बिल्कुल सही है, आप अनुप्रास अलंकार आपने देख लिया, पहचान लिया, बहुत सही है। लेकिन ऐसे बहुत से Alankar होते हैं जिसमें अनुप्रास Alankar के साथ भी बहुत से Alankar होते हैं, और यहाँ पर वही एक काम है। आपको, अ, जब एग्जाम में एमसीक्यू आएंगे ना, तो ऐसे कई एग्जाम्पल आ सकते हैं जिसमें एक साथ दो-दो Alankar होंगे। तो अब आपके लिए कंफ्यूजन का काम है कि हम किस Alankar को सेलेक्ट करें। तो, अ, अनुप्रास Alankar प्राइमरी Alankar माना जाता है, सबसे पहला Alankar माना जाता है। अगर ये Alankar किसी और Alankar के साथ आ रहा है तो हम अनुप्रास Alankar को हटा देते हैं। ठीक है, पहला नियम, हम अनुप्रास Alankar को किनारे कर देते हैं, हम उसको नहीं मानते हैं। हम किसको मानते हैं? हम दूसरे को डो-, मानते हैं। अब यहाँ पर क्या आ रहा है देखिए, पीतर पात सरिस मन डोला। तो यहाँ पर क्या है, पीपर पात यानी कि पीपल का पत्ता जो बहुत पतला होता है ये है, और दूसरा है मन। ठीक है, दो चीजें हैं यहाँ पर। यहाँ पर मन जो है वो मेरा किस तरीके से घबराया, जैसे पीतल का, पीपल का पत्ता जो है वो डोलता है, कांपता है। तो यहाँ पर मन की तुलना पीतल के पत्ते से करी जा रही है। तो मन हमारा क्या हो गया, उपमेय हो गया। मन हमारा उपमेय हो गया। ठीक है, अब उसकी तुलना किससे करी गई, पीपर पात से। तो यहाँ पर ये हो गया उपमान हो गया, उससे तुलना करी गई। अब यहाँ पर उन्होंने क्या बोला, दूसरी चीज हमने और क्या बोली थी, स-, जो है वो था आपका साधारण धर्म। ठीक है ना, साधारण धर्म था ना। तो वो साधारण धर्म क्या होता है, इन दोनों के बीच किस चीज कैसे डोल रहा है, मन भी डोल रहा है और पत्ता भी डोल रहा है। तो ये जो डोला है ये क्या है आपका साधारण धर्म है। क्या है, साधारण धर्म है ये। अब वाचक शब्द क्या है, यानी कि वो शब्द जिसके जरिए समानता दिखाई जा रही है, वो शब्द है सरिस। कौन सा शब्द है, ये है वाचक शब्द। कौन सा शब्द है ये, वाचक शब्द। समझ में आया ये? अब ये चारों संभावनाएं कौन से Alankar में थी, वो था आपका उपमा Alankar. और उपमा Alankar जैसे हमने यहाँ तो आपको पूरा डिटेल में बता दिया, तुरंत ही देखकर अगर आपको पहचानना है तो मैंने उपमा Alankar के लिए आपको कुछ शब्द, शब्द बताए थे। वो शब्द क्या थे, सा, सी, सा, सी, से, सम, और एक और क्या था, वो था सरिस। अब बताइए यहां पर ये शब्द है, ये देखिए सरिस जैसा शब्द यहां पर है ना, ये देखिए पीपल के पत्ते के समान मेरा मन डोलने लगा। ठीक है ना, तो समझ में आया पूरा हमने आपको यहाँ पर एलिब्रेट कर दिया कि किस तरीके से यहाँ पर उपमा Alankar है। अगर आप इतना नहीं भी समझना चाहते हो तो ये सारे शब्द याद कर लो, सा, सी, से, सम, सरिस, ये शब्द कहीं पर भी आ रहे हैं तुरंत उठाकर बिना देखे बिना समझे उपमा Alankar पर टिक कर देना। ठीक है, कुछ नहीं करना है। तो यहाँ पर आपका कौन सा है, उपमा Alankar.
नेक्स्ट आते हैं, निरपख होई के जे भजे सोई संत सुजान। चलिए अब यहाँ पर हम क्या देंगे, देखिए यहाँ पर आ रहा है निरपख होई जे भजे सोई संत सुजान। तो अब यहाँ पर कोई भी चीजें देखिए, किसी की समानता दर्शाई जा रही है। अब आप बोलोगे कि हमको नहीं समझ में आ रहा, तो इस कंडीशन में आप क्या, सबसे पहले तीन Alankar तो हमारी समानता व्यक्त करने वाले थे ना, उपमा, रूपक और उत्प्रेक्षा, ठीक है। अब यहाँ पर कहीं पे भी उपमेय उपमान हो रहा है, नहीं दिख रहा, तो ये तीन तो हमने पहले किनारे कर दिए, ठीक। फिर उसके बाद नेक्स्ट आओ, नेक्स्ट उसके बाद में हमारे पास था अतिशयोक्ति Alankar, जहां पर बहुत बढ़ा चढ़ाकर बात करी जाती है, वो Alankar आ रहा है, नहीं आ रहा। नेक्स्ट कौन सा Alankar आ रहा है, मानवीयकरण Alankar है, वो भी नहीं। तो मतलब अर्थालंकार का कोई भी ऑप्शन यहाँ पर सेट नहीं बैठ रहा। तो चलिए हम आ जाते हैं शब्दालंकार पे। क्या यहाँ पर एक ही शब्द दो बार इस्तेमाल हुआ है? नहीं हुआ। यमक Alankar नहीं है। यहाँ पर एक ही शब्द के साथ क्या कई अर्थ जुड़े होने की संभावना दिखाई दे रही है? ध्यान से देखिए, जहां पर दिखाई दे रहा है कुछ नहीं, लेकिन यहाँ पर एक वर्ण की आवृत्ति कई बार हो रही है, सा सा सा, यानी कि ये तीन में सा वर्ण की आवृत्ति है। तो यहाँ पर कौन सा Alankar होगा? अनुप्रास Alankar. कौन सा Alankar? अनुप्रास Alankar. नेक्स्ट आते हैं, फूले फिरते हो फूल स्वयं उड़ उड़ व्रंतों से व्रंतों पर। अब यहाँ पर क्या है, फूले फिरते हो, अब देखिए एक ही शब्द कई बार आ रहा है, उड़ उड़ व्रंतों से व्रंतों पे। अब क्या है देखिए, फूले फिरते हो, यहाँ पर एक फूले ये आया, पहली चीज तो ये है, ठीक है, फूले और ये फूल, यहाँ पर एक ही वर्ण दो बार आया, एक बार फूले है पर फूल है, तो यहाँ पर दोनों में मात्रा की वजह से थोड़ा सा डिफरेंस है, ठीक है। दूसरा आते हैं उड़ उड़ कर, जो ए, एक ही शब्द दो बार आया। दूसरा व्रंतों से व्रंतों पर, ठीक है, क्या है, एक व्रंत से दूसरे व्रंत पे, ठीक है, यानी कि फूलों पे। तो यहाँ पर फूले फूले से क्या समझ में आ रहा है आपको बताओ, फूले फूले से क्या हो रहा है, यानी कि तुम गोल मटोल फूले से, यानी कि गुस्से में जो है तुम इस तरीके से इधर उधर भागे फिर रहे हो, जैसे जो उड़ उड़ कर फूल, फूल पर स्वयं व्रंतों से व्रंतों पे, यानी कि जिस तरीके से भौरा जो है एक फूल से दूसरे फूलों पर फिरता हुआ, उड़ता हुआ फिर उड़ता हुआ फिरता है, वो एक फूल से दूसरे फूल पे जाता रहता है, तो कभी एक पे टिकता नहीं। तो वृंत मतलब होते हैं जो पराग जो रहते हैं अंदर की तरफ, उन पर वो रस लेने के लिए वो इधर से उधर जाता रहता है, एक फूल से एक फूल। तो जो गुस्से वाला व्यक्ति होता है उसका गुस्से के कारण भी वो एक जगह नहीं टिक पाता, वो उसी तरीके से एक से दूसरी जगह जाता रहता है, फूल से जैसे फूल पे फूल पे जाता रहता है। तो इसलिए यहाँ पर एक फूल मतलब कि हम गुस्से में फूले और दूसरे फूल का तात्पर्य यहाँ पर फूल से है, तो यहाँ पर हो जाएगा आपका यमक Alankar. एक ही शब्द दो बार इस्तेमाल हुआ मगर दोनों ही बार उसका अर्थ अलग था, ठीक।
चलिए नेक्स्ट आते हैं, इस काले संकट सागर पर मरने को क्यों मदमाती है। अब यहाँ पर क्या दिया गया है, ध्यान से देखिए, आपको कहीं कोई Alankar दिख रहा है, ये देखना है। यही एक आप इसमें से आप में से अपने आप को ये जानने की कोशिश करिए कि हम कितना Alankar सीख पाए हैं, क्योंकि ये आपसे पूछे जाएंगे। और ये मत सोचना कि ये आखिरी टाइम है कि हम Alankar पढ़ रहे हैं, आगे हमें Alankar इस्तेमाल नहीं होंगे। आप कहीं पे भी जाओगे आगे Alankar हर रूप में पूछे जाएंगे, तो बेसिक Alankar तो आपको आने ही आने चाहिए। हम्म, तो यहाँ दिया है इस काले संकट सागर पर मरने को क्यों मदमाती। तो अब यहाँ पर क्या दिया गया, काले संकट सागर। तो यहाँ पर जो है संकट सागर में, यानी कि हमारे ऊपर जो काल, जो मुसीबत आई है उसको काला बताया गया है, और कितना बड़ा बताया गया, जैसे कि सागर होता है, ठीक है। तो मरने को क्यों मत बाती, क्यों इतने बुरे संकट में तुम फंसने को लिए क्यों बेचैन हो। तो जो मुसीबत है वो किसके समान है, वो सागर के समान है। और मुसीबत और सागर यानी कि संकट और सागर में जितनी भी बीच में उनकी तुलना के लिए जो भी शब्द थे वो सभी हटा दिए गए, दोनों आपस में एक साथ ला दिए गए। यहाँ पर ना सा है ना मनहु है, कुछ नहीं है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा आपका रूपक Alankar. क्यों हुआ रूपक Alankar? क्योंकि जो संकट और सागर में जो तुलना करी जा रही है, यानी कि जो मुसीबत है उसको सागर के समान बड़ा बताया जा रहा है, तो उसमें इसमें उपमेय और उपमान के बीच जो साधारण धर्म होना चाहिए वो नहीं है, कोई भी वाचक शब्द नहीं है, किसी भी चीज़ की संभावना को व्यक्त नहीं किया गया है, इसलिए यहाँ पर रूपक Alankar है। रूपक Alankar का मेन ये होता है कि हम उपमेय और उपमान को पूरी तरीके से चिपका कर पास ले आते हैं। इनके बीच में जितनी भी कहते हैं ना जो डिफरेंसेस, जो भी और भी शब्द होते हैं उन सभी को हम हटा देते हैं। तो यहाँ संकट और सागर शब्द में रूपक Alankar आपका रहे, रूपक Alankar होगा। चलिए अब आगे देखते हैं क्या दिया है प्रश्न। मनहु रंक निधि लूटन लागे। अब यहाँ पर जो पंक्ति दी है क्या है, मनहु मान लो, रंक अर्थात गरीब, निधि अर्थात खजाना और लूटन अर्थात लूटने लगे। तो यहाँ पर क्या है, मनहु रंक लूटन लागे अर्थात मान लो कि जैसे कि कोई रंक होता है वो खजाने को लूट रहा है। तो यहाँ पर अब कौन सा Alankar होगा आप बता सकते हैं कोई भी। देखिए सिंपल सी चीज़ है, पहली चीज़ तो यहाँ पर आपको सपोज करने के लिए चीज़ बोली गई कि ऐसा मान लो कि है, ठीक है। तो जहाँ मानने के लिए या सपोज करने के लिए बोला जाता है वहाँ हमेशा कौन सा Alankar होता है, वहाँ होता है आपका उत्प्रेक्षा Alankar. और दूसरा मैंने उत्प्रेक्षा Alankar के लिए आपको एक चीज़ और बताई थी, क्या था वहाँ पर, मनहु जनहु मानो जानो ज्यों त्यों जैसे शब्द जो हैं वो उत्प्रेक्षा Alankar के अंदर होते हैं ना। फिर से बता रही हूँ, नोट कर लीजिए, जहाँ कहीं भी ये सारे शब्द आ रहे हैं, जैसे आ रहा है ज्यों, क्या आ रहा है ज्यों, फिर आ रहा है आपका त्यों, ठीक है, ज्यों त्यों, जानो, फिर आता है आपका क्या, मानो। हम्म, फिर क्या आता है, यहाँ पर एक है जनहु, ठीक है, फिर आता है मनहु। तो ये सारे जो शब्द इतने जो कहीं पर भी किसी भी में, किसी भी सूक्ति या पंक्ति में आते हैं तो सीधे यहाँ पर क्या होगा आपका उत्प्रेक्षा Alankar. आपको अगर अर्थ में नहीं जाना है तो मत जाइए, लेकिन कम से कम इन शब्दों को आइडेंटिफाई करना सीख लीजिए किसी भी सूक्ति के अंदर, क्योंकि जैसे आप लोग हमेशा काव्य से भागने की कोशिश करते हैं तो किसी भी पंक्ति के लिए अर्थ निकालना थोड़ा मुश्किल हो जाता है। अगर आप बहुत अच्छे से काव्य पंक्तियों के अगर अर्थ निकाल लेते हो तब तो बहुत अच्छा है, अगर नहीं हो पाता है तो फिर परेशानी होगी ना। तो इसलिए मैंने आपको ये बताया कि जैसे उपमा Alankar में कुछ शब्द होते हैं जिनके ज़रिए हम उस Alankar को पहचान सकते हैं, उसी तरह उत्प्रेक्षा Alankar में ये शब्द होते हैं जिनके ज़रिए हम पहचान सकते हैं कि यहाँ पर कौन सा Alankar है। तो यहाँ पर जब मनहु शब्द आने के कारण यहाँ कौन सा Alankar हुआ, उत्प्रेक्षा Alankar. चलिए नेक्स्ट हम देखते हैं क्या दिया गया है। मरकत डिब्बे सा खुला ग्राम। अब यहाँ पर क्या दिया है, मरकत। मरकत का तात्पर्य यहाँ पर होता है आ, कोई जहाँ पर बहुत सारे जो है निधियाँ हों, मतलब जो जेम्स जिन्हें हम बोलते हैं, जैसे आपका रूबी है, सफ़ायर है, एमरल्ड है, ये सारे बहुत सारे जो होते हैं ना, रूबी, पन्ना हो ना, तो ये सारे अगर एक ही बॉक्स में रख दिए जाएं तो वो मरकत का डिब्बा कहलाएगा। तो अब यहाँ पर इन्होंने क्या दिया है, मरकत डिब्बे सा खुला ग्राम। अब गांव क्या है, वो मरकत के डिब्बे के समान खुला हुआ है, अर्थात गांव में इतना सारा खजाना है जो हमारे स्वास्थ्य के लिए बहुत अच्छा होता है, वो उसी समान खुला हुआ है कि जैसे कि एक जो है खजाने का डिब्बा होता है। तो अब यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर आपने अगर ध्यान दिया होगा तो सबसे पहले आपने देखा कि इसमें जो है ग्राम की तुलना किससे की गई है, वो मरकत के डिब्बे से किया गया है। तो यहाँ पर जो आप देख रहे हो सा शब्द आया है। अगर हम नहीं देखें तो यहाँ पर क्या दिया गया है, ग्राम की तुलना किससे की गई है, मरकत के डिब्बे से। ये मरकत के डिब्बे से, ये मरकत के डिब्बे से तुलना की गई है, है ना। तो मरकत का डिब्बा, पहले बताइए ग्राम क्या है। ग्राम जो है वो आपका कहला रहा है उपमेय। क्या कहला रहा है, उपमेय, क्योंकि इसकी उपमा करी जा रही है। किससे करी जा रही है, मरकत के डिब्बे से करी जा रही है। तो ये क्या हो गया, उपमान हो गया, ठीक है। और नेक्स्ट क्या है, नेक्स्ट आपका जो सा आ रहा है ये आपका क्या है, ये बताइए क्या है, ये वाचक शब्द है। ये क्या है, वाचक शब्द, जिसके जरिए जो है तुलना व्यक्त करी जा रही है। और इन दोनों का साधारण धर्म है खुला। क्या है साधारण धर्म, जैसे खजाने का डिब्बा खुला रहता है उसी तरीके से ग्राम भी जो है वो खुला हुआ है। तो अब इतना सब करने के बाद अभी तक तो आपको समझ में आ गया होगा कि ये कौन सा Alankar है। सिंपल सी बात है, अगर इतने से भी ना समझ में आए तो सिंपल एक चीज आप लोग देखने की कोशिश करना, वो है सा। ठीक है, अब जहां जैसे अभी हमने आपको उत्प्रेक्षा Alankar में बताया उसी तरीके से इसमें बता रही हूं। सा, सी, से, सम, सरिस, ये कुछ ऐसे शब्द होते हैं जो सभी आते हैं एक Alankar में। वो Alankar आपका कहलाता है उपमा Alankar. कौन सा कहलाता है? उपमा Alankar. तो समझ में आया आपको कि जहां सा, सी, से, सम, सरिश आया वो उपमा Alankar. तो यहाँ पर सा शब्द होने के कारण क्या आएगा? सावाचक शब्द है ना, कौन सा Alankar आएगा? यहाँ पर आएगा आपका उपमा Alankar. नंबर टेन है, पानी गए ना उबरे मोती मानस चून। तो अब यहाँ पर क्या है बताइए, ध्यान से देखिएगा। यहाँ पर दिया गया है पानी शब्द, जो आया तो एक बार है लेकिन वो तीन अर्थों के साथ में है। यहाँ पर क्या दिया? पानी गए ना उबरे, अर्थात अगर पानी नहीं होगा तो इन तीनों का अस्तित्व नहीं है। किसका अस्तित्व नहीं है? मोती का अस्तित्व नहीं है, मानुष का अस्तित्व नहीं है, और ना ही चून अर्थात आटे का अस्तित्व है। ठीक है, तो जहां पर एक ही शब्द के साथ कई अर्थ चिपके हों तो वहां क्या होता है? श्लेष Alankar. अब देखिए यहाँ पर क्या दिया है, पानी। मोती में, अ, मोती के लिए पानी किस चीज में इस्तेमाल किया गया है? वो है चमक। किसके लिए इस्तेमाल किया गया है? चमक। मोती के लिए पानी शब्द चमक के लिए इस्तेमाल किया है। मानुष के लिए ये सम्मान किया गया है विनम्रता या आत्मसम्मान के लिए, विनम्रता या आत्मसम्मान। ठीक है, फिर नेक्स्ट चून। चून का मतलब होता है अस्तित्व। यहाँ पर चून मतलब आटा होता है, उसके लिए पानी का इस्तेमाल किया गया है अस्तित्व के लिए। अब ये कैसे है देखिए, अगर मोती में चमक नहीं होगी तो उसका कोई महत्व नहीं होगा। ठीक है, अगर मोती में चमक नहीं है तो हम लोग उसको बिल्कुल भी इस्तेमाल नहीं करना चाहेंगे। तो पोन, जो, जो मोती है वो कभी तभी तक अस्तित्व में है जब तक उसकी चमक है। इसलिए पानी यहाँ पर मोती के लिए क्या है, मतलब कि मोती तभी तक है जब तक वो चमक है, अर्थात उसके अंदर पानी है। नेक्स्ट है मनुष्य। मनुष्य के अंदर पानी होने का तात्पर्य है यानी कि उसके अंदर जब तक विनम्रता है और आत्मसम्मान बकाया है तभी वो एक मनुष्य की योनि में रहने लायक है।
और चून, चून के लिए पानी पानी ही है, अर्थात जब तक चून का अस्तित्व यानी कि जो आटा है उसमें हम पानी ना मिलाएं तब तक वो किसी भी इस्तेमाल में नहीं हो सकता है। तो चूने के लिए पानी एक अस्तित्व के समान है। तो समझ में आया आपको? यहाँ पर पानी शब्द मोती, मानुस, चून तीन के लिए अलग-अलग रूप में लिया गया है, इसलिए यहाँ पर श्लेष Alankar होगा। फिर है सुनत जोग लागत ऐसो ज्यों करऊ ककरी। ये तो आप में से Course A वाले जो स्टूडेंट्स हैं उनको अच्छी तरीके से पता होगा कि ये वाला जो क्या कहते हैं इस किसमें इस्तेमाल किया गया है, ये हमारा पहला अध्याय है हमारी क्षितिज बुक का, ठीक है, जहां गोपियां उद्धव से कह रही हैं कि इस योग को सुनकर ऐसा लग रहा है जैसे कि कोई कड़वी ककड़ी मुंह में आ गई हो। तो यहाँ पर देखिए सिंपल दिया गया है, ज्यों शब्द मौजूद है, सुनत जोग लागत ऐसो, यानी कि जोग का संदेश सुनकर हमें ऐसा लग रहा है जैसे कि कोई कड़वी ककड़ी। अब हमारा मुंह जैसा होता है, अब हम लोग खाना खा रहे हैं उसी के बीच में अगर कड़वी कड़वी ककड़ी खा ले तो किस तरीके से प्रतीत होगा, तो यानी कि बहुत ही कड़वा लगता है। तो वो चीज़ उन्होंने बताई है, उनको सुन के ऐसा लग रहा है जैसे कि कोई कड़वी ककड़ी खा ली है। तो यहाँ पर होगा आपका उत्प्रेक्षा Alankar. प्रश्न संख्या बारह है, कलियां दरवाजे खोल खोल कर झुरमुट से मुस्काती। अब क्या है, कलियां दरवाजे खोल खोल कर झुरमुट से मुस्काती। यहाँ पर अब दो Alankar हैं, अगर आप लोग अच्छे से पहचान सकते हो तो फटाफट समझ में आ जाएगा। देखिए पहली बात तो जहाँ यहाँ पर आ रहा है, ये जो खोल खोल के शब्द है यहाँ पर आ रहा है, वो होगा आपका पुनरुक्ति। क्या है? पुनरुक्ति प्रकाश Alankar, पुनरुक्ति प्रकाश Alankar. एक मिनट, पुन इसको फिर से लिख देती हूँ, एक सेकेंड। पुनरुक्ति प्रकाश Alankar, ठीक है, क्या है पुनरुक्ति प्रकाश? जहां पर एक ही शब्द दो बार आए मगर दोनों ही बार उसका अर्थ सेम हो तो वहां पर होता है पुनरुक्ति प्रकाश Alankar, ठीक है। तो लेकिन यहाँ पर ये Alankar नहीं आ रहा, यहाँ पर Alankar कुछ और ही आ रहा है। क्या होगा दीदी जरा बताइए तो। कलियां दरवाजे खोल खोल कर झुरमुट से मुस्काती। कलियां, कलियां क्या है, वो दरवाजों को खोल रही हैं जो कि एक जड़ है, जड़ अर्थात निर्जीव है। क्या है ये? निर्जीव है। अब निर्जीव यहाँ काम क्या कर रही है, वो दरवाजे खोलकर मुस्काने का काम कर रही है, जो काम मनुष्यों द्वारा संपन्न किया जाता है। तो फिर यहाँ क्या होगा, जड़ में चेतन के लक्षणों को दर्शाया गया है, इसलिए यहाँ पर होगा आपका मानवीयकरण Alankar.
नेक्स्ट आते हैं, बसो ब्रज गोकुल के ग्वारन। बसो ब्रज गोकुल के ग्वारन, क्या आ रहा है यहाँ पर देखिए, यहाँ पर आपको कोई भी ना सा दिखाई दे रहा है ना ज्यों त्यों दिखाई दे रहा है, तो मतलब दो Alankar तो कट गए। अब उसके बाद है बसो बज गोकुल के ग्वालन, तो यहाँ पर आपको मानवीयकरण भी नहीं दिखाई दे रहा, अतिशयोक्ति भी नहीं दिखाई दे रहा, तो बचा क्या सिर्फ एक बताइए, एक बचा रूपक Alankar. रूपक Alankar कहीं दिखाई दे रहा है? नहीं, मुझे तो यहाँ दिखाई दे रहा है अनुप्रास Alankar. क्या हम सही हैं? देखिए हम सही हैं, क्योंकि यहाँ पर बा वर्ण की आवनति के कारण, यहाँ पर बा और ये बा, इन दोनों की आवनति के कारण यहाँ पर अनुप्रास Alankar होगा। ना जाने कब सुन मेरी पुकार, करे देव भव सागर पार। अब ये क्लास नाइन्थ में एक चैप्टर है, उससे लिया गया है, जो कि ललत के वाक्य हैं, ठीक है, आप लोगों ने नाइन्थ में पढ़े होंगे ललत के वाक्य। उसमें यहाँ पर भव सागर में जो है वो रूपक Alankar है। भव सागर जो शब्द है उसका तात्पर्य होता है सागर का मझधार, तो यहाँ पर भव सागर के साथ जो जुड़ा हुआ है वो है संसार। तो यहाँ पर जो कवयित्री ललत है उन्होंने संसार को भवसागर बोला, यानी कि ये जो संसार है वो सागर के मझधार के समान है, तो इसलिए यहाँ पर कौन सा Alankar होगा? रूपक Alankar होगा। प्रश्न पंद्रह, कूड़ कपट काया का निष्काया। अब यहाँ पर कहें तो देखते समझ में आना चाहिए, का वर्ण की आवनति है, अनुप्रास Alankar होगा, सिंपल। क्या होगा? अनुप्रास Alankar. का वर्ण है, कूड़ का का, कपट का का, काया का का, सीधे सीधे क्या हो गया? अनुप्रास Alankar. नेक्स्ट है कोटिक ए कल घौत के दाम। क्या हुआ यहाँ पे? दो मिनट में बताना है, कोटिक ए कल घौत के दाम। तो यहाँ पर सीधे सीधे रसखान जी की है, यहाँ यानी याद है रसखान जी आप लोगों ने नाइन्थ में पढ़े थे, वहीं पर दिया है। तो यहाँ पर ये है आपका अनुप्रास Alankar, का और का वर्ण की आवनति। देखिए अगर अनुप्रास Alankar के साथ कोई और Alankar आता है तो हम अनुप्रास को किनारे कर देते हैं, उस Alankar को हम बताते हैं। ये जब हम आपको एमसीक्यूज कराएंगे ना तब हम ये सारी चीजें क्लियर करेंगे, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं, तीन बेन खाती थी तीन बेर खाती। अब यहाँ पर देखिए क्या है, बहुत ध्यान से देखिएगा, ठीक है। यहाँ पर दो शब्द ऐसे हैं जो दो बार इस्तेमाल हुए, तीन बेर खाती थी तीन बेर खाती। तो यहाँ पर जो ये एक ही शब्द आया है और दोनों बार इसका अर्थ अलग है, ठीक है। यहाँ पर तीन बेर, तीन बेर मतलब तीन फल, याद है बेर होता है, आप लोगों ने खाया हो भी होगा, बेर एक शब्द आता है, वही चीज। तो यहाँ तीन बेर का तात्पर्य है वो तीन फल, कौन से? वो जो खाए जाते हैं। तो ये हो गए आपके तीन फल, ठीक है। अब यहाँ पर तीन बेर खाती थी अर्थात तीन पहर, क्या हो गया यहाँ पर? तीन पहर।
तीन पहर यानी कि दिन के तीन समय। तो यहाँ बोल रही है क्या तीन बेर खाती थी, तीन बेर खाती, यानी कि वो दिन में तीन बेर खाती थी, वो भी तीन पहर में, यानी कि दिन में तीन टाइम में सिर्फ तीन तीन बेर खाया करती थी। अब एक ही शब्द दो बार आया लेकिन दोनों ही बार उसका अर्थ है, एक बार बेर आया फिर दूसरी बार बेर आया। तो यहाँ पर क्या दिया, तीन बेर खाती थी वे तीन बेर, अर्थात यहाँ पर वो दिन के तीन टाइम तीन बेर खाया करती थी। तो यहाँ होगा आपका यमक अलंकार। हाय फूल सी कोमल बच्ची हुई राख की ढेरी, ये कौन से में लिया गया है? क्या है? देवी नैना को जलाकर भस्म कर दिया गया। ये एक चैप्टर है क्लास नाइन्थ में जो अब CBSE से हटा दिया गया है, हमने पढ़ाया भी है। तो उसमें से लिया था, देवी नैना को जो है वो जला दिया गया था महल के साथ में, तो वो मतलब ये उसी के भाव को बताया गया है। तो यहाँ पर क्या है, हाय फूल सी कोमल बच्ची, यानी कि फूल के समान जो कोमल बच्ची थी उसे जलाकर भस्म कर दिया गया। तो अब यहाँ पर हाय फूल सी, फूल के समान कोमल बच्ची, तो को बच्चे की कोमलता को किससे दर्शाया जा रहा है? फूल की कोमलता से, इसलिए यहाँ पर सी शब्द लगा है। सीधे सीधे आपका यहाँ होगा उपमा अलंकार। पाहुन जो आए हों गांव में शहर के, मेघ आए बड़े बनठन के संवर के। चलिए देखिए, बड़ा अच्छा सा एक उदाहरण आया है यहाँ पर, आपको बहुत अच्छी चीज़ में समझाने का मौका मुझे मिला है। चलिए देखिए क्या है, पाहुन जो आए हों गांव में शहर के, पहली पंक्ति में आपका आ रहा है उत्प्रेक्षा अलंकार। कौन सा आ रहा है? उत्प्रेक्षा अलंकार। यहाँ पर जो शब्द होने के कारण, यानी कि पाहुन अर्थात दम, दामाद को, याद रखिए बिहार में दामाद को पाहुन कहा जाता है, मेहमान कहा जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर मेघ जो हैं अर्थात जो बादल हैं वो बड़े बनठन कर आए हैं, संवर के आए हैं। जैसे अब वो साल में एक बार आए हैं, तो जैसे कि घर के दामाद जो हैं एक साल में बहुत ही बनठन के आते हैं, उसी तरीके से ये बादल भी साल में एक बार बहुत बनठन कर आए हैं, ये चीज़ बताई गई है, ठीक है। तो यहाँ क्या किया गया है, पहली पंक्ति जब आप देख रहे हो, पाहुन जो आए गांव गांव में शहर के, यानी कि शहर में, शहर से जो दामाद हैं वो गांव के में आते हैं, उसी प्रकार जो आए हैं बादल। तो पहली पंक्ति में उत्प्रेक्षा अलंकार है, जबकि दूसरी पंक्ति है मेघ आए बड़े बनठन के, इसमें है मानवीय करण अलंकार। कौन सा है? मानवीय करण अलंकार।
देखिए कैसे है, मेघ जो है वो क्या है, वो जड़ है। मेघ क्या है, वो जड़ है, प्राकृतिक है, निर्जीव है। और बन ठनने का काम किसके द्वारा संपन्न किया जाता है, मानवों के द्वारा संपन्न किया जाता है। किसके द्वारा संपन्न किया जाता है, मानवों के द्वारा। इस कंडीशन में क्या होता है कि ये हो गए आपके चेतन, ये क्या है, चेतन, यानी कि जो जीवित हैं। अब क्या है, जड़ में चेतन के लक्षणों को दर्शाया गया है, इसलिए सीधे सीधे यहाँ मानवीयकरण। अब जब ऐसी कोई पंक्ति हो जहाँ पर आपको दो पंक्तियां दी गई हैं और दोनों ही पंक्तियों में अलग-अलग समास है, सॉरी Alankar है, तो उस कंडीशन में हम करें क्या? तो उस कंडीशन में आपको कुछ नहीं करना, सिंपल एक काम करना, जो पहली पंक्ति है जिसमें जो Alankar दिया गया हो वही आपका सही होगा। तो यहाँ पहली पंक्ति में उत्प्रेक्षा Alankar है, इसलिए हम यहाँ उत्प्रेक्षा Alankar देंगे। अच्छा, कुछ होगा कि आपकी एक ही पंक्ति दी गई है, सम-, समझ लीजिए सिर्फ एक पंक्ति दी गई है, उस एक पंक्ति में क्या हो रहा है, आपका अनुप्रास Alankar भी आ रहा है और मानवीयकरण Alankar भी आ रहा है। तो उस कंडीशन में आप अनुप्रास Alankar को किनारे कर दोगे, क्योंकि ये सबसे कॉमन Alankar होता है और हम उसका आंसर करेंगे मानवीयकरण Alankar. किसी भी Alankar में हो, अगर अनुप्रास Alankar है, रूपक Alankar आ रहा है एक पंक्ति में, अनुप्रास Alankar, उपमा Alankar आ रहा है, तो इस कंडीशन में हम अनुप्रास Alankar को हमेशा किनारे कर देंगे। हमारे लिए जो मान्य रहेगा वो दूसरा वाला Alankar मान्य रहेगा। हम्म, तो कंफ्यूज नहीं होइएगा कि हम कौन सा लगाएं दो दो अलंकारों में, क्योंकि ये आपके पास एमसीक्यूज बेस्ड में आएंगे इस वजह से। नेक्स्ट आते हैं, सुबरन को खोजत फिरत कवि व्यभिचारी चोर। तो यहाँ पर अब देखिए क्या है, यहाँ पर जो है एक शब्द के तीन अर्थ दिए गए हैं। जहां पर एक ही शब्द के साथ तीन अर्थ चिपके हों तो वहां पर क्या होता है, यहाँ पर सुबरन, सुबरन जो शब्द दिया गया है इसके साथ तीन अर्थ चिपके हैं, कवि के लिए, दूसरा व्यभिचारी के लिए और तीसरा है आपका चोर के लिए। तो सुबरन जो है, सुबरन अर्थात सुबरन को जो है वो लोग कौन-कौन खोजता है, कवि भी खोजते हैं, व्यभिचारी भी खोजते हैं और चोर भी खोजते हैं। तो सुबरन का मतलब क्या हुआ, कवि जो है वो सुबरन के तात्पर्य से खोजता है, वो क्या खोजता है, शब्दों को, नए शब्दों को। किसको खोजता है, नए शब्दों को। फिर व्यभिचारी, व्यभिचारी किसको खोजता है, वो है सुंदर स्त्री को। किसको, सुंदर स्त्री को, जो भोग विलास में लिप्त होता है। चोर, चोर के लिए सुबरन होता है स्वर्ण अर्थात सोना, स्वर्ण अर्थात सोना। तो ये जो लोग होते हैं वो तीनों ही सुबरन को खोजते हैं। कवि नए शब्दों को, जबकि व्यभिचारी सुंदर स्त्री को खोजता है, क्योंकि व्यभिचारी क्या होता है, उसके अंदर बुरे व्यसन होते हैं, तो वो सुंदर स्त्री भी खोज सकता है अगर काम वासना में लिप्त है। नशे का आदि है तो वो नशे को खोजेगा, व्यभिचारी के मतलब यही रहेगा।
चोर अर्थात जो स्वर्ण या सोने को खोजेगा। तो यहाँ पर सुवर्ण के साथ तीन अर्थ जुड़े हुए हैं, इसलिए सीधे सीधे यहाँ पर हो जाएगा आपका श्लेष Alankar. कौन सा Alankar होगा? श्लेष Alankar. काली घटा का घमंड घटा। अब यहाँ पर एक शब्द दो बार आया, दोनों बार इसका अर्थ अलग है, तो यहाँ पर कौन सा होगा? सिंपल की बात है, काली घटा का घमंड घटा, एक घटा ये है, दूसरी घटा ये है। यहाँ पर अब इसका सीधे सीधे यमक Alankar, जहां पर एक ही शब्द दो बार आए और दोनों बार उसका अर्थ अलग हो, वहां पर यमक Alankar होता है। जैसे यहाँ पर आ रहा है घटा शब्द, यहाँ जो आपका घटा है काली घटा, यहाँ हो जाएगा ये बादल। कौन सा है ये? बादलों के लिए बोला गया है, काले बादलों के लिए, क्योंकि काले घटे सामने तो काले बादल हैं। फिर घटा का मतलब होना है कम होना, तो यहाँ ऐसा क्यों कहा गया? भाई जब बारिश होती है तो उससे पहले काले बादल आ जाते हैं, और जब वर्षा हो जाती है तो काले बादल जो है उनका प्रताप कम हो जाता, वो उतने काले नहीं रह जाते। तो अर्थात क्या है, उनका प्रभाव कम हो गया। तो उसके लिए उन्होंने बोला कि जो काली घटा इतने घमंड के साथ आकर यहाँ पर पूरे आसमान में छा गई थी, अब उसका घमंड कम हो गया, अर्थात उसका प्रभाव कम हो गया। तो यहाँ पर एक ही शब्द दो बार, दोनों बार उसका अर्थ अलग, तो यहाँ हुआ आपका यमक Alankar. मखमली पेटियों सी लटकी, कौन सा Alankar है? अब तो आपको दो मिनट में समझ में आ जाना चाहिए। यहाँ पर मखमली पेटियों सी, सी देखते तुरंत समझ जाओ कि उपमा Alankar है, है ना। तो यहाँ पर क्या है, जो है आपका एक कविता थी, उसमें से लिया गया है ये कि चंद्र गहना से लौटती बेर, एक कविता है, उन वहाँ से ली गई एक कविता है कि जो मट, मख, उसकी मटर की जो फलियां हैं वो पेड़ से इस तरीके से लटक रही हैं जैसे मखमली पेटियां हों। मखमली मतलब क्या होता है, मखमल का कपड़ा जानते हो ना, बहुत सॉफ्ट होता है ना, तो वो मटर की फलियां जो हैं वो बहुत ही कोमल हैं और वो किस तरीके से निकल लटक रही हैं, जैसे कि मखमल कपड़े की जो पेटियां होती हैं उनको खोलने से जिस प्रकार से एहसास होता है कि कितना सॉफ्ट है, उसी तरीके से ये सॉफ्टनेस बताई गई है जो है मखमल की पेटियां और मटर की जो है कोमलता के लिए। हम्म तो यहाँ पर क्या होगा आपका उपमा Alankar. अब चलिए क्वेश्चन थोड़ा सा चेंज हो रहा है, है तो Alankar ही, क्वेश्चन चेंज है। नीचे कुछ अलंकारों के नाम दिए गए हैं, उनके उदाहरण लिखिए। अब हमें Alankar के नाम दे दिए गए हैं। अब ये आपके कैसे एमसीक्यूज में पूछे जाएंगे, देखिए आपको सिंपल दे दिया जाएगा, जैसे दे दिया गया उपमा, निम्न में से उपमा Alankar का उदाहरण कौन सा है, नीचे चार उदाहरण दिए जाएंगे, उसमें से आपको एक उदाहरण छांटना होगा। तो वहां तक हम पहुंचे उससे पहले पहले हम समझ लेना, हमें भी तो कुछ पंक्तियां याद करनी पड़ेंगी ना।
तो जैसे उपमा Alankar है, उपमा, उपमा Alankar के लिए तो कितने सारे अभी हमने, जैसे अभी हमने लास्ट क्वेश्चन दिया, मखमल सी पेटियां लटकी, हम यही एग्जाम्पल दे सकते हैं। हाय फूल सी कोमल बच्ची हुई राख की ढेरी, अभी ये पढ़ा था। भूतल तवा सा जल रहा है ना, भूतल तवा सा जल रहा, कितने सारे मैंने आपको उदाहरण दिए दिए ना, तो इसी में से कोई एक लिख दो जो आपको याद हो। तो यहाँ क्या दिया हमने, तब तो बहता समा समय शिलाशा जम गया। अब यहाँ पर समय क्या है, कांस्टेंट चलता रहता है, कांस्टेंट, वो कभी रुकता नहीं। लेकिन कोई ऐसी घटना ऐसे हुई कि उस समय समय जो है वो शिला के समान जम गया। अर्थात ये कब हुआ था, जब समुद्र से राम जी ने आग्रह किया था कि तुम जो है हमें लंका जाने के लिए रास्ता प्रदान कर दो। उन्होंने बहुत आग्रह करी, तीन दिन तक उन्होंने उनकी उपासना करी कि और मनाया कि आप जगह छोड़ दो, लेकिन जब उन्होंने नहीं माना तब क्या हुआ था, तब राम जी ने अपना बाण संधान कर लिया था, बाण उठा लिया था, धनुष बाण। और उस समय जो है समय एकदम से ठहर गया था, क्योंकि सभी बहुत बुरी तरीके से कांपने लगे थे, क्योंकि राम जी को इतनी आसानी से क्रोध नहीं आता और उस दिन वो क्रोधित हो गए थे। तो तब वो समय को बताया गया था वो शिला सा जम गया। अर्थात शिला कैसी होती, शिला अर्थात एक पत्थर, वो अपने आप मूव तो करता नहीं, एक जगह टिका रहता है। तो वही बताया गया है कि वो समय जो है वो शिला के समान जम गया था। तो यहाँ पर सा होने की जगह से जो है आपका उपमा Alankar रहेगा। अब उत्प्रेक्षा Alankar का कोई उदाहरण देना है तो क्या था यहाँ पर, कितने सारे तो हमने उदाहरण पढ़े ना, है ना, तो कोई भी लिख दो। तो यहाँ पर हमने क्या लिया है, सोहत ओढ़े पीत पट श्याम सलोने गात, मनहु नीलमणि शैल पर आपत परेयो प्रभात। तो यहाँ क्या कह रहे हैं, सोहत ओढ़े पीत पट श्याम सलोने गात। तो क्या कह रहे हैं, जो श्याम जी हैं उन्होंने सुबह सुबह जो है वो पीले वस्त्र धारण किए हैं ना, दिया पीत पट श्याम, यानी पीले वस्त्र धारण किए हैं और सलोने गात हैं, सांवले उनके गाल लग रहे हैं। उनको देख कर ऐसा प्रतीत हो रहा है मानो सुबह सुबह जो है नील पर्वत पर सुबह की किरणें पड़ रही हों। तो क्या होता है, सुबह की किरणें पड़ती हैं तो वो सुनहरी होती हैं, और नील पर्वत क्या होता है, वो थोड़ा सा डार्क कलर में होता है। तो वो श्याम जी का भी रंग, यानी कि विष्णु जी का जो श्री कृष्ण का जो रंग है वो किस तरीके से होता है, वो भी सांवला। तो वहाँ पर उन्होंने बताया कि जिस तरीके से उन्होंने वो लग रहे हैं जैसे कि सुबह सुबह नील मणि पर्वत पर प्रकाश पड़ता है और वो सुनहरा चमकने लगता है, उसी तरीके से श्री कृष्ण की आभा प्रतीत हो रही है।
नेक्स्ट है रूपक Alankar का। प्रीति नदी में पाओ पाओ न बोरियो, ये तो आपके चैप्टर से ही है, दिया है ना, पहला पद है जहाँ पर आ, क्या कहते हैं, पहला चैप्टर सूरदास जी के पद, उसी से हमने आपको दे दिया। देखिए क्या लिखा है हमने, प्रीति नदी में पाँव न बोरियो, यानी कि जो प्रीति अर्थात प्रेम है और नदी, इन दोनों को समानता बता दी कि, कि प्रेम रूपी नदी नहीं, प्रेम की नदी में उद्धव ने पैर ही नहीं डाले अपने। ये चीज़ गोपियों ने बोली कि उसमें नहाने की बात तो दूर, उन्होंने उसमें पैर तक नहीं डाले हैं। मानवीय करण Alankar, फूर हंसी कलियां मुस्काई, कितना आसान सा एग्जाम्पल है ना। तो यहाँ पर हमने क्या दिया देखिए, है किनारे कई पत्थर पी रहे चुपचाप पानी। तो अब यहाँ पर क्या है, ये भी आपका कौन सा दिया, कौन उसमें क्या कहते हैं, कौन सी कविता भी मैंने आपको बताया था ना, चंद्र गहना से लौटती बेर, उसी में से ये लिया गया। तो क्या दिया गया है, किनारे कई पत्थर पी रहे चुपचाप पानी। अब तालाब के किनारे जो पत्थर हैं वो चुपचाप पड़े हुए हैं, तो उनको देखकर मात्र ऐसा प्रतीत हो रहा है कि वो चुपचाप पड़े हुए तालाब के पानी को पी रहे हैं। तो यहाँ पर सीधे सीधे ये क्या हो गया आपका मानवीय Alankar, क्योंकि पत्थर जो कि जड़ हैं उनको पानी पीने के लक्षण से बताया गया है, जो कि मानवों द्वारा कंप्लीट, जो लोग जिंदा हैं वो करते हैं पानी पीने का काम। तो यहाँ हो गया आपका मानवीयकरण Alankar. श्लेष Alankar, जहाँ एक ही शब्द से आपके तीन या दो या तीन अर्थ चिपके हो। तो अभी मैंने आपको यहाँ पर बताया था, कौन सा बताया था, पानी गए ना उबरे मोती मानस चूर। दूसरा क्या बताया था, सुबरन को खोजत फिरत व्यभि कवि व्यभिचारी चोर था ना। हाँ, तो यहाँ पर कोई भी आप दे दो। तो यहाँ पर हमने क्या दे दिया देखिए, पानी गए ना उबरे मोती मानस चूर। पानी, बिना पानी के इन तीनों का अस्तित्व संभव नहीं है, यानी मोती अगर बगैर चमक के है तो उसका अस्तित्व किसी को स्वीकार नहीं है। मनुष्य जिसमें विनम्रता नहीं, आत्मसम्मान नहीं है, ऐसा मनुष्य मनुष्य होने के लायक नहीं है। चून अर्थात आटे, आटे का अस्तित्व तब तक नहीं है जब तक उसमें पानी नहीं मिलाया जाता। भाई सूखा आटा तो हम फाँक नहीं सकते, उसमें पानी दूध कुछ तो मिलाओगे ताकि उसको करेंगे तभी हम उसकी रोटी बना सकते हैं। तो आटे का अस्तित्व भी तब तक नहीं है जब तक उसमें हम पानी नहीं मिला सकते हैं। तो ये इस तरीके से पानी जैसे एक शब्द में तीन अर्थ चिपके थे, मोती, मानस और चून, तीनों के लिए। यमक Alankar, तो अब यमक Alankar के लिए कितने उदाहरण आप देख सकते हो। यहाँ पर क्या, सबसे पहले अभी हमने बताया था काली घटा का घमंड घटा, फिर कहे कबीर बेनी बेनी बयाल की चुराए लेनी, बेनी बेनी दो शब्द आए, ठीक है ना। तो कोई भी उदाहरण यमक Alankar का आप दे सकते हो। यहाँ क्या दिया हमने देखे, तीन बेर खाती थी तीन बेर खाती, तो यानी कि दिन के तीन पहर में वो तीन तीन बेर खाती थी। तो एक बेर का तात्पर्य हो गया फल, दूसरे बेर का तात्पर्य हो गया दिन के तीन समय के लिए उन्होंने बोध करा दिया। हम्म नेक्स्ट है मानवीयकरण Alankar. अब मानवीयकरण Alankar के लिए मैंने अभी आपको कितना बताया, कितने सारे बताए थे ना, तो कोई भी आप लिखो तो यहाँ पर जितनी प्रैक्टिस करोगे उतने आपको आते जाएंगे। जैसे यहाँ दिया उषा सुनहरे तीन बरसाती जय लक्ष्मी सी उदत हुई। उषा अर्थात यानी कि दिन का पहला प्रथम पहर होता है जो सूर्योदय से पहले का समय होता है। वो कैसे है, सुनहरे तीर बरसा रही है, यानी कि उससे सुनहरा प्रकाश चल रहा है। अब उषा जो है वो प्राकृतिक है, उसको क्या बता दिया, तीर बरसाते हुए, तो सीधे सीधे उसका क्या हो गया, वो लक्षण जो मानवों द्वारा संपन्न किया जाता है वो हो गया आपका किसमें इन्होंने बता दिया, प्राकृतिक कहते जड़ वस्तु में, तो सीधे सीधे ये मानवीयकरण Alankar हो गया। नेक्स्ट है नंबर एट, क्या दिया गया है, अतिशयोक्ति Alankar. अब अतिशयोक्ति Alankar जहां पर हम बात को बहुत ही बढ़ा चढ़ाकर बोलते हैं, जैसे कि अभी हमने राणा था, क्या घोड़ा था इस पार राणा खड़े सोचे कैसे जाए उस पार, तब तक चेतक था उस पार, एक ये पंक्ति थी। दूसरी पंक्ति एक और कौन सी थी हमने पढ़ी थी, क्या था, हनुमान के पूछ में लगन न पाई आग, सगरी लंका जल गई गए निशाचर भाग, है ना। तो आप कोई उदाहरण दीजिए, इस, इसमें देखिए कौन सा उदाहरण दिया, देखिए पानी परात के हाथ न छुओ नयनन जल से नयनन के जल सो पग धोए। तो यहाँ पर जब सुदामा जी श्री कृष्ण से मिलने के लिए जाते हैं तो श्री कृष्ण की दशा का बखान करते हुए इसे बहुत ही ज़्यादा बढ़ा चढ़ा कर बोल दिया गया। अब सुदामा जी अपने घर से जो है वो मथुरा तक पैदल चल के आए थे, तो उनके पैर बहुत घायल हो गए थे, चोटिल थे, धूल से भरे हुए थे और उनकी दीनहीन दशा देखकर श्री कृष्ण बहुत ही ज़्यादा दुखित हो गए थे। तो उन्होंने पैर धोने के लिए उन्होंने परात में पानी लग मंगाया था श्री कृष्ण से, तो रुक्मणी पानी लेकर आई। तो अब उन्होंने क्या किया, वो इतने ज़्यादा दुखित थे और इतने ज़्यादा श्री कृष्ण रोने लगे कि उन्होंने परात के पानी को हाथ भी नहीं लगाया और अपने आंसुओं से ही सुदामा के पैरों को धो दिया। कोई इंसान कितना भी रो लेगा वो अपने आंसुओं से कुछ नहीं धो सकता है, नथिंग, कुछ नहीं, पैरों की बात तो बहुत दूर। तो यहाँ पर श्री कृष्ण के दुख को बहुत ही ज़्यादा बढ़ा चढ़ाकर कहा गया जो कि पॉसिबल नहीं है। तो वही दिया ना, पानी परात के हाथ न छुयो ना छुओ ना ही नैनन के जल सो पग धोयो। तो यहाँ पर सीधे सीधे आपका अतिशयोक्ति Alankar है। फिर अनुप्रास Alankar, अनुप्रास Alankar में तो ढेर सारे पढ़े, रघुपति राघव राजा राम, ठीक है, चारु चंद्र की चंचल किरणें खेल रही थी जलथल में। फिर और आप और भी जितने भी आप बताइए, कालंदी कदम्ब के कूल के डारन दिया ना, कालिंदी कदम्ब कूल के डारन, काकावरण की आवनति है। बहुत सारे उदाहरण हैं जहां आप ये अनुप्रास Alankar में दे सकते हैं। देखिए क्या है, जो खग हो बसो बसेयो करो मिल कालिंदी कूल कदम के डारन।
तो ये रसखान जी के समय है, वो क्या बोल रहे हैं कि मेरा अगर दूसरा जन्म होता है, ठीक है, मेरा दूसरा जन्म होता है और जो खग बनकर हो, खग अर्थात पक्षी बनकर हो, बसा करो करो मिल, यानी कि मैं वहीं बसूं, कहाँ पर, कालिंदी, कालिंदी मतलब यमुना जी के, कूल मतलब किनारे, कदम्ब मतलब कदम्ब के पेड़ की डाल पर। अगर मैं पक्षी बनकर दूसरा जन्म लेऊंगा तो मेरा जन्म जो है वो यमुना नदी में का के यमुना नदी के किनारे कदम्ब के पेड़ की डाल पर ही बसना चाहूंगा। तो यहाँ पर क्या हो रहा है, का का और का वर्ण की आवृत्ति के कारण यह अनुप्रास Alankar है। हुँ? फिर आते हैं यमक Alankar. यमक Alankar एक ही शब्द दो बार आया और दोनों बार उसका अर्थ अलग। अभी जैसे हमने बताया था, कहें कबीर बेनी बेनी बयाल की चुराए लेनी। फिर उसके बाद क्या था आपका, और भी था काली घटा का घमंड घटा। हम्म तो कोई भी दे दीजिए। यहाँ पर देखिए क्या है, माला फेरत जुग भयो फिरा न मन का फेर, कर का मन का डाल दे मन का मन का फेर। तो अब यहाँ पर देखिए, चलिए समझा देते हैं। यहाँ पर जो पंक्ति आई हुई है, यहाँ पर दूसरी जो पंक्ति है इसमें आपका यमक Alankar है, ठीक है। देखिए क्या, कर का मन का डाल दे मन का मन का फेर। तो यहाँ पर देखिए क्या है, कर का मन का, पहली चीज मन का यहाँ है और दूसरा मन का ये है। यहाँ पर एक ही शब्द दो बार आया है और दोनों ही बार इसका अर्थ अलग है। तो यहाँ दिया, वैसे तो आप बोलोगे मन का यहाँ पे भी है मन का, लेकिन ये अलग अलग है और ये अलग अलग पंक्ति में दिया गया, इसलिए ये सेम नहीं है। तो यहाँ पर क्या बोल रहा है, कर का मन का, यहाँ पर पहली मन का का तात्पर्य है माला, ठीक है। दूसरा क्या है, मन का मन का फेर, यानी कि हृदय का, ठीक है, हृदय का। तो यहाँ पर क्या कह रहा है, माला फेरत जुग भयो, यानी कि ईश्वर की आराधना करते करते लोग जुग बिगा बिता देते हैं, ठीक है। माला फेरते फेरते जुग बिगा बिता देते हैं, होते हैं ना बहुत सारे लोग सन्यासी, आप देखते हैं पूरा जीवन बिता देते हैं वो हाथ की माला को फेरते फेरते। फिरा ना मन का फिर, उसके बाद भी उनके मन में एक रत्ती का फर्क नहीं आता है। अर्थात क्यों? क्योंकि ये बताना चाह रहे हैं कि हम आडंबर करते हैं, लोगों को दिखाने के लिए ये माला लेकर बैठते हैं, जाप करते हैं, लेकिन जबकि हमारे मन में बहुत सारे छलकपट होते हैं। तो दूसरी पंक्ति में कहते हैं कर का मन का डाल दो, कर मतलब हाथ का मन का अगर तुम फेंक दोगे, अर्थात तुम ये दिखावा करना छोड़ दोगे, मन का मन का फिर डारी दे मन का मन का फिर, तो फिर क्या होगा, एक मन से दूसरे मन का फेर जो है मिट जाएगा, तब तुम दूसरों के लो दूसरों के मनों को जानने का प्रयास करोगे। तो समझ में आया, यहाँ पहला मतलब कर का मन, कर का मन का अर्थात हाथों से जो माला फेरी जाती है उसका तात्पर्य, और दूसरा मतलब हृदय का, इन दोनों का जो है वो फिर अलग-अलग हो जाएगा।
तो देखिए यहाँ पर हमने दो तरीके से आपके सामने प्रश्न लाए ताकि आप चीज़ों को अच्छे से समझ सको। तो ये तो, तो कुछ प्रैक्टिस थी। देखिए प्रैक्टिस के ज़रिए क्या होगा, आप जितना चीज़ों को जानेंगे उतनी आसानी से आप एमसीक्यूज हल कर पाएंगे। तो बेसिक जो हमारा एग्जाम ओरिएंटेड पैटर्न है वो तो मैं आपको कराऊंगी, यानी कि मैं आपके लिए Alankar लेकर आऊंगी एमसीक्यूज के बेस में भी। तो हम अब नेक्स्ट टाइम इस Alankar के टॉपिक को पढ़ने वाले हैं एमसीक्यू के रूप में। तो बेफिक्र होकर हमें काम करना है, ठीक है। तो मिलेंगे नेक्स्ट टाइम हम इसी टॉपिक के साथ में। Thank you for watching, bye bye.